इस वीडियो इस ब्राट टी यू बाई कौँछा ड्रिंक है बई रेड बूल, मैं खुद ही बूल गया था यह लोकल स्टोर में मिलता है यार इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक देने की जरूवत ही नहीं हेलो से अडिरूस में आप लोग का स्वागत है और थोड़ी देर पहले जो मैंने किया वो मजाख मस्ती था उसको मजाख में ही ले लेना, तिल पर मत लेना और सुबह में दोस्तों हमने रेड्मी नोट 8 प्रो का एक फुल इन डैप्थ रिवीव किया था तो अगर मैं जानता हूँ काफिस सरा लोगों को अभी भी फोन नहीं मिलाता सेल में तो जाके देख लेना, लेने से पहले आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी एक सर्प्राइस गिवववे भी है, तो उसमें जाकर पाटिसिपेट करना और बहुत सारे इंट्रेस्टिंग विडियोस आएगे, और मैं माफिय चाहता हूँ, आज की रेकनूस लेट आ रही है मोटो जी एट प्लस घूस गया था, बीच में तो हम क्या कर सकते है, टाइमिंग ही वह इता ब्राजिल का अगर आप ऐसी कोई थंडी जगा पर है, जहाँ पर आपको थंड लग रही है, तो कोई बात नहीं, मोबाइल हाथ मे लो, टेकनूरोस की टेकनूस चालो करो, गरमा गरम महसूस होगा, गरमा गरम टेकनूस लेके आ गया हूँ विडियो मसन आवे तो लाइक कर लो दोस्तो, पिछले बार भी 30,000 लेक्स लेके आये थे, इस बार भी कर लेना, और फड़ा बट से आज की रेक में शुरू करते हैं का उनने एस्टीमेटिट बताया, कि उन 24 दिनों में उनने 5 लाख से भी जादा मी टीवी सोड किया, मैं सिर्फ टीवी की बात करो, मतलब इदर एक मक्ही भी घुम रही है, तो इसे सरकल मारनी पता नहीं, इदर से दो फिल गई, मतलब कमाल कर दिया है शाओमी ने में क्या बड़ा वाला का जो हो गुल गुल खुम रहा है, मुझे परशान कर रहे हैं भार भी नी जा रहा है, और अगर आपको दिख गई तो पास करके बताना बटार जूम कर गई कैसी थी और अगर आपको दिख गई कैसा था पता नहीं एनिवेज दोस्तों Qualcomm की तरफ से ख़वार आ रही है और Snapdragon 735 की काफी सारे leaks और rumors आ रही है कि ये processor ऐसा होगा वैसा होगा और HMD भी अपने Nokia की 8.2 में लाएगा और बहुत सारे और भी companies इसको लेके आएगी लेकिन अब यहाँ पर सुदाम शू अमबोरे ने इसके specs जो वो शेर करिए कि Snapdragon 735 में क्या मिलेगा अब यह specs अगर आप देखते तो उसमें आप देखेंगे दो कोर आपको Cortex A76 वाले मिलेंगे 2.36 GHz के उपर है और साथ में आपको बाकी के 6 Cortex A55 वाले मिल रहे यह 7 NM पर बेश्ट होगा जो बहुत अच्छी बात है और साथ में आपको यहाँ पर Adreno 620 वाला GPU मिलेगा हाला कि इसको Snapdragon 730 से कर compare करते है तो वहाँ पर 618 था तो GPU यहाँ पर 620 है और वो जो थे वो कुछ 8 NM पर थे तो यहाँ आपको 7 NM पर मिले रहे बता सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों Honor की तरफ से खाबर आ रही है Honor 9X 9X Pro इंडिया में इस साल की एंड में जो वो लॉंच होगे उनकी कुछ प्राइस यहाँ पर जो लीक होकर आ गई है और बताया तरह है कि यह जो स्मार्टफोन इंडिया में अंडर 15,000 जो वो आ सकते हैं मतलब इसका जो बेस होगा वो आपको शायद 14,999 में जो देखने को मिल सकता है और 664 वाल आपको जो वो वेरिंट मिलेगा और याद रखना है किरिन 802 प्रोसेसर है 7 NM पर है उस प्राइस पर उस जगा पर और कोई प्रोसेसर नहीं जो आपको 7 NM पर मिलता है और किरिन 802 बहुत पौफुल है अगर ऐसा होता है तो फिर तो मजा ही आ जाएगा देखते हैं इस साल की एंड में आएगा लेकिन साथ मैं Honor के आज कल 25 अक्टूबर का सेल का आखरी दिन है तो मैं आप फाइनल रिमाइंडर कर रहा हूँ शायद इसके बत मैं नहीं कर पा हुआ तो फाइनल रिमाइंडर है जितने भी Honor के स्मार्टफोन से Honor 8X, Honor 10 Lite, Honor 20i, Honor 9N वगेरा के सब पर सेल चल रहा है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ आपको जो पसंद आता है आप वहाँ से जाके पर्चेस कर सकते है तो अब दोस्तों सैमसंग की तरफ से खाबर आ रही है यह बहुत इंट्रेस्टिंग खाबर है और अचानक से सैमसंग को क्या हुआ पता नहीं उन्होंने अपने most powerful flagship processor को अनौंस कर दिया है और वो है Exynos 990 जी हाँ अब यह दोस्तों अगले साल की जो Galaxy S11 की जो series आएगी यह उन में debut करेगा और फिलाल के लिए जो existing Galaxy Note 10 है जिसमें Exynos 9825 है यह उसका successor बनके आएगा मतलब 4 डिजिट को 10 डिजिट Exynos 990 पता नहीं anyways यहाँ पर main जो focus है उनका इस processor में वो है GPU और 5G एकर अगर मैं overall specs की बात करूँ तो आपको 2 core उनके custom वाले मिलते जो बहुत powerful है फिर 2 cortex A76 बाकी के 4 आपको cortex A55 यह 20 पसंट बेटर है अगर आप उसको पुराने Exynos 9825 से compare करते है जो GPU दोस्तों उसमें आपको Mali G77 वाला मिलता है यह latest ही है जो बहुत powerful है यह भी 20 पसंट बेटर perform करेगा और जो 5G है यहाँ पर उनका latest इसमें Exynos वाला मॉडम है 5123 वाला यह बहुत ज्यादा powerful है बहुत high speed डेगा और connectivity पर आपको काफी कमाल की मिलेगी वैसे यहाँ पर आपको 120 Hz refresh rate की display के support के साथ में मिलता है और 7 में आपर up to 108 Mbps की camera के support भी इसमें provide किया गया और बहुत सारे और वी कमाल की feature से तो देखके लगा रहा है कमाल का processor होगा और अगर यह अगले सल आता है Samsung S11 series में तो समझ लो भाई वो phones बहुत ही दमदार जो perform करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों एंडिया में अगर आप बहुत ज्यादा train में सफर करते तो आप लोगों लेक बहुत ही अच्छी ख़बर है जहाँ पर हमारे जो union minister है उन्होंने ये बताया कि भाई आने वाले 4-4.5 साल के अंदर हम जितने भी जो train से मैं platform की बात नीं कर रहा service provide करेगे जी हां मतलब सभी trains के अंदर उनकी प्लानिगे मतलब 4-4.5 साल लग जाएगे इसको लाने के लिए और यहाँ पर जितने भी trains होगी उनकी ये भी प्लानिगे कि उसको वो लोग electric ही पूरी convert कर लेंगे तो पूरी electric trains भी आपको 4-4.5 साल के बाद इंडिया में जो देखने को मिल जाएगी वैसे उन्होंने ये बताया कि इसमें CCTV भी continuous लगा रहेगा तो उससे क्या होगा कि security के लिए भी काफी जदा help होगी क्योंकि वो भी obviously wifi से connected रहेगा तो police चोगी वो उसको live monitor भी कर सकती है मैं trains की बात करो तो आप लोगों को भी service मिलेगी दूसरा security के भी काफी बढ़िया रहेगा और उन्होंने ये बताया कि अभी जितिने प्लेटफॉर्म से इंडिया में वो लगबख साड़िची हजार है उनमें से अगले साल तक हम उसको भी पूरे wifi में convert करेगे फिलाले करें सिर्फ 5150 ऐसे station से जिनमें है बाकी के remaining जो अगले साल तक complete ह हो जाएगे वैसे क्या ख्याल है दोस्तों ट्रेंस के अंदर wifi का वह आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं गर्मी में ठंडी का मसा ओलाला तो यहां पर दोस्तों Google की तरफ से बहुत ही important ख़बर आ रही है और हम सब लोगो के लिए वैसे काफी अच्छी ख़बर है अगर आप किसी भी brand का smartphone इस्तेमाल करते हैं तो यहां पर दोस्तों Google का जो project travel था यह दो साल पहले Google ने शुरू किया था और उनका यही task था कि जित स्मार्टफोन में इस साल की end तक ही जो देखने को मिल जाएंगे तो अगर चाहें फिर आप Samsung के, Oppo के, Vivo के, Realme, Xiaomi वगरे के स्मार्टफोन यूज करते हैं तो आपको इस साल की end तक ही उनमें Android 10 का update मिलेगा ऐसा यहां पर Google ने बता दिया है वैसे उन्हों ने यह कहा कि Android जो इंप्रूवड हो रहा है जो Android Pie में दिखाए दे रहा है लेकि Android 10 के आने के साथ उन्हों ने कहा कि पहले ही दिन में जब हमने अनौंस किया तो Xiaomi और Essential यह दो ऐसी कंपनी थी जिन्हों ने उसी दिन अनौंस कर दिया था और साथ में उसके बाद OnePlus फिर Samsung वगरा ने शुरू कर तो Android 10 जो होगा वो बहुत fast adopt करेगा अगर आप उसको Android Pie से compare करते हैं इसका मतलब अगले साल की शुरू से ही काफिस सारा ऐसे स्मार्टफोन होंगे जिन में Android 10 देखने को मिलेगा अब इस साल की Ntech भी दूसरी companies भी इसको provide करेगी में बहुत कुछ होगी सब up to date रहे तो अच स्मार्टफोन है अचानक से यहाँ पर इंडिया की BIS याने की Bureau of Indian standards और Thailand का NBTC पर जो वो लिस्ट होकर आ चुका था अब अब उसके बात हमें नहीं पता कि स्मार्टफोन में क्या होने वाला है लेकिन पूरा नाम के साथ आ गया था Realme 5S अब यहाँ पर रूमर्स ही है पता है ज़र कि Realme 5 और Realme 5 Pro के बीच में बैटेगा यह शायद से lighter version नहीं हो सकता है क्योंकि lighter में और और Realme की C Series चल रही ह और 3i वाली जो चल रही है यह Realme 5, Realme 5 Pro के बीच में बैटेगा उसके बाद इसमें क्या होगा उस पर अभी कुछ clarification नहीं है तो यह इंडिया में launch होगा यह तो confirmed है मैं आपको बता रहा हूँ लेकिन अब यह मेरे ख्याल से शायद से यह वही phone हो सकता है जो rumor जा रहा था कि वो Realme X2 Pro के साथ मैंगा या फिर वो Realme U2 हो सकता है क्या हो सकता है यह नहीं बता लेकिन यह तो list हुआ है इतना तो confirmed है क्या खयाल इसके बारे में क्या लगता है यह क्या हो सकता है वो आप मुझे comment करके बता सकते है क्या आपको पता है कि दोस्तों Sony यह जो company इसका जो नाम ह यह कहां से derived हुआ था Latin language में दोस्तों Sony का मतलब होता है sound उसी से यहाँ पर जो Sony company का नाम derived हुआ था जी हाँ दो उनके कुछ हाई custom course है और बाकी के चार आपको context है ठोड़े यह जाज़ा हुआ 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 है